नमस्कार दोस्तों, NAMDEV ACADEMY यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम देखते हैं कि railway ALP technician की जो सीबीटी वन एग्जाम हो चुकी है उसकी क्या एक्सपेक्टेड Cut-OFF रहने वाली। हम एक्सपेक्टेड Cut-OFF देखेंगे। वैसे हमारा कोई मकसद नहीं था कि हम एक्सपेक्टेड Cut-OFF का एक वीडियो बनाएं, लेकिन कुछ बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रखे हैं Cut-OFF को देखते हुए, तो हम देखते हैं कि हाँ उनको एक मोटिवेशन मिल जाए तो एक एक्सपेक्टेड Cut-OFF का वीडियो बना दिया जाए। ठीक है, तो दोस्तों आपको एक बात बताता हूँ, ज़्यादा विश्वास उसी पर किया जा सकता है जो वाकई में फील्ड में रह के काम कर रहा हूँ। तो हमने देखा कि जो पिछले साल जो क्या NTPC की एग्जाम हुई थी और पिछले साल जो जूनियर इंजीनियर और सीनियर सेक्शन इंजीनियर की एग्जाम हुई थी, उनका हमने पैटर्न देखा है, हमारी आंखों से देखा है, हमने खुद ने अटेम्प्ट किया कि पिछले साल क्या पेपर आया था। ठीक है, NTPC के दोनों लेवल मैंने खुद ने दिए थे पिछली बार, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि रियल में इस बार क्या Cut-OFF रहने वाली और किस तरीके का क्या पैटर्न था। ठीक है, और इस बार जो ALP की एग्जाम हुई थी उसके सभी शिफ्ट्स के मैंने एनालिसिस की है, मुझे पता है अच्छे से कि किस तरीके के क्या क्वेश्चन पूछेंगे। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता दूं, पिछली बार की बात करें तो पिछली बार एक हम देखें तो पिछली बार की जो वैकेंसीज थी वो वैकेंसीज थी लगभग 26 के लगभग थी, 26,517 समथिंग ऐसे कुछ थी। ठीक है, और इस बार की वैकेंसीज को देखें तो इस बार वैकेंसी है 60,000। ठीक है, ध्यान देना। अब बात करें एक लेवल की, पेपर लेवल की एज कंपेयर टू पिछले साल। जैसे कि सबसे पहले तो मैं पिछले साल की आपको एक Cut-OFF दिखाता हूँ कि पिछले साल क्या Cut-OFF थी। 2014 के अंदर जो ALP की एग्जाम आई हुई थी उसके अंदर ALP के अंदर ये थी, जनरल की थी बावन पॉइंट सात सात, एससी की ये थी, एसटी की ये थी, ओबीसी की ये थी। ठीक है, लेकिन इस बार क्या कर दिया, इस बार एक क्राइटेरिया तो फिक्स कर दिया ही कर दिया है कि मतलब इतना आपको लेके आना ही आना है। जैसे जनरल के लिए 40% फिक्स कर दिया है कि 40% जनरल कैटेगरी वालों को लेके आना ही आना है। ठीक है, और बाकी जो S C S T O B C है इनके लिए भी फिक्स कर दिया कि जो एससी और जो ओबीसी है इनका कर दिया कि इनको 30% लेके आना ही आना है। बाकी एसटी का फिक्स किया था, एसटी का था 25%। ठीक है, इस तरीके के इनको इतने नंबर तो लेके आने ही आने हैं। ठीक है, अगर इनकी बात करें 40% की, पेपर 75 नंबर का हुआ था, 75 नंबर का था इस बार। अगर 40% की बात करें तो जनरल को इस बार कितने नंबर लेके आने कंपलसरी थे, यानी 30 नंबर जनरल के आने ही आने थे। अगर बात करें ओबीसी की और एससी की, तो ओबीसी और एससी को 22.5 नंबर लाने कंपलसरी थे, 22.5 नंबर ओबीसी को, 22.5 एससी को। बाकी जो एसटी की बात करते हो, एसटी के 18.75 नंबर आने कंपलसरी हैं। ये क्राइटेरिया RAILWAY ने खुद ने रखा है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि आगे किस तरीके का क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखो दोस्तों, पिछली बस पिछली बार की अगर इसमें बात करें हम, पिछली बार क्या थी, पहली बात तो हम बात करते हैं कि 26,000 वैकेंसीज थी, इस बार वैकेंसीज है 60,000। ठीक है, पहला पॉइंट ये ध्यान में रखना है आपको। ठीक है, अब मेन दूसरा पॉइंट हम बात करते हैं पेपर लेवल की। पेपर लेवल की पिछली बार अगर एज कंपेयर टू इस बार की बात करें तो पिछली बार मतलब जो GK पोर्शन होता है ना, हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी वगैरह, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते थे, लेकिन इस बार इनसे रिलेटेड क्वेश्चन ना के बराबर पूछे गए, मुश्किल से एक या दो क्वेश्चन पूछे गए। इस बार जो ज़्यादा से ज़्यादा फोकस दिया गया था वो था करंट अफेयर में, ठीक है। और कितने भी ज़्यादा इंटेलिजेंट कैंडिडेट हो वो करंट अफेयर को मतलब लूज लेके चलते हैं, और करंट अफेयर भी वो पूछा गया था जो 2017 का था, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो लेवल था पेपर का वो पिछले कंपेयर पिछले साल के कंपेरिजन में डिफिकल्ट था, ठीक है। तो पहले तो अगर बात करें तो पेपर लेवल टफ था, ठीक है, वैकेंसी ज़्यादा है, दो पॉइंट ध्यान देना। और जनरल साइंस है, पिछले साल के कंपैरिजन में इस बार जनरल साइंस भी कुल मिला के थोड़ा टफ आ रहा था, ठीक है। 2014 की बात करें या जो NTPC की बात करें तो NTPC के मुकाबले भी जो असिस्टेंट है वो स्टेशन मास्टर की एग्जाम हुई थी 2015 में, उसके लेवल में भी ALP का पेपर टफ था इस बार। क्यों? क्योंकि नहीं तो इसमें जो जनरल नॉलेज के जो क्वेश्चन होते हैं ना वो पूछे गए थे, और जनरल साइंस भी इस बार डिफिकल्ट लेवल का पूछा गया था। तो हम कह सकते हैं देखो दोस्तों, वैकेंसी बढ़ी है, ठीक है। दूसरी बात पेपर लेवल टफ है, ठीक है। अब एक बात का आप अंदाज़ा लगा लो, कहीं खुद का सेल्फ एनालिसिस करो, आप किसी के कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर वैकेंसी बढ़ती है, पहली बात आप पहली बात खुद एनालिसिस करो कि एक तो वैकेंसी बढ़ती है और दूसरी बात पेपर लेवल टफ आता है। वैकेंसी बढ़ती है और पेपर लेवल टफ आता है तो कट ऑफ गिरेगी या बढ़ेगी, खुद एनालिसिस करो कि कट ऑफ बढ़ेगी या गिरेगी, ठीक है। तो अगर हम इन दोनों पॉइंट को देखते हैं तो कट ऑफ क्या रहती है, कट ऑफ डाउन आएगी, सबको पता है, खुद एनालिसिस करेंगे हम तो भी समझ आ जाएगी कट ऑफ गिरेगी एज कंपेयर टू पिछले साल, ठीक है। अब कहते हैं कि इस बार की जो बात करते हैं हम पिछले साल की वैकेंसीज की, वो कट ऑफ की बात करते हैं। ये देखो पिछले साल की ये कट ऑफ थी पिछले साल 2014 के अंदर, ठीक है। अब देखो इसमें बावन पॉइंट सात सात, बयालीस, सैंतालीस, छियालीस। अब एक बार आप ये मान के चलो कि इस बार यही कट ऑफ रहने वाली है। वैसे हमने देखा दो पॉइंट देखे थे हमने, एक पॉइंट तो देखा था कि पेपर लेवल टफ था, दूसरा हमने लेवल देखा कि वैकेंसीज बहुत ज़्यादा है, तो मतलब हमने देखा कि कट ऑफ डाउन आएगी, लेकिन हम कट ऑफ को डाउन नहीं करते, पिछले साल जो वैकेंसी कट ऑफ थी वही लेके चलते हैं। अब देखो ये जो बावन पॉइंट सात सात दो परसेंटेज है, ध्यान देना ये परसेंटेज में है, ठीक है, यानी सौ में से है ये। अब अपना तो पेपर ही सेवेंटी फाइव का था, पेपर ही सेवेंटी फाइव नंबर का हुआ था, तो इसमें आप अगर सेवेंटी फाइव नंबर का बावन पॉइंट सात सात दो परसेंटेज निकालोगे आप तो आपके कितने नंबर आने चाहिए? अगर सेवेंटी फाइव का बावन पॉइंट सात सात दो परसेंटेज निकालोगे तो आपके इसमें आएगा थर्टी नाइन पॉइंट पाँच सात, ठीक है। और इसका बयालीस परसेंट निकालोगे आप तो ये आएगा इकतीस पॉइंट पाँच, ठीक है। और एस टी में सैंतालीस पॉइंट पाँच निकालोगे तो ये आएगा पैंतीस पॉइंट सात नौ, और ओ बी सी निकालोगे तो आ, ये आएगा थर्टी फोर पॉइंट पाँच से सात पाँच, ठीक है। अब देखो आप खुद अंदाज़ा लगा लो कितनी क्या कट ऑफ रहने वाली है, मतलब डिप्रेशन में आने की ज़रूरत नहीं है। आपको मैं कह दूं अगर आपके जनरल कैटेगरी है, इसमें हमने देखा कि उनचालीस आ रही है, इसमें देखा इकतीस, इसमें देखा थर्टी फाइव, और इसमें थर्टी फोर, ठीक है। ये हमने पिछले साल के कंपैरिजन से एक आइडिया लिया है। और दोस्तों कितने भी ज़्यादा इंटेलिजेंट कैंडिडेट हों, अगर वो जितने सिक्सटी प्लस जा रहा है या फिफ्टी प्लस जा रहा है ना, वो जितने ज़्यादा अटेम्प्ट करेगा ना, गारंटेड बात है कि उसका जो एक्यूरेसी लेवल है वो डाउन होएगा ही होएगा। दूसरी बात, हम मेन इंपॉर्टेंट बात करें एक नॉर्मलाइजेशन की, डिप्रेशन में आने की ज़रूरत नहीं। आप नॉर्मलाइजेशन होगा, आपका पेपर डिफिकल्ट है तो आपको उसके बोनस उसके लेवल के अकॉर्डिंग मिलेंगे, ठीक है। तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो कुल मिला के मैं कह दूँ, जो अपने अकॉर्डिंग अगर कट ऑफ की बात करें, अगर बात करें एस सी और एस टी की, देखो दोस्तों तैयारी कभी बेकार नहीं जाती है और किसी दूसरे की बात समझ के मतलब इतनी कट ऑफ जाएगी उतनी कट ऑफ जाएगी, नहीं, सेल्फ एनालिसिस करो आपकी क्या जा सकती है वाकई में। तो दोस्तों अगर एस सी और एस टी के थर्टी प्लस नंबर आ रहे हैं, एस सी और एस टी के थर्टी प्लस नंबर, ठीक है, थर्टी प्लस, तो आपको अपनी सी बी टी टू की तैयारी कंटिन्यू रखनी चाहिए, ठीक है। और बात करें ओ बी सी और जनरल की, अगर ओ बी सी और जनरल थर्टी फाइव प्लस लेके आ रहे हैं तो आपको अपने C B T tier two की तैयारी कंटिन्यू रखनी चाहिए, आपको ज़रूर मौका मिलेगा, ठीक है। तो कहीं भी भटकने की ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल अपना खुद का सेल्फ एनालिसिस कर लीजिएगा कि इस तरीके की क्या कट ऑफ रहने वाली है। तो कुल मिला के निष्कर्ष अपना यही है कि अगर एस सी और एस टी थर्टी प्लस ला रहे हैं और जनरल और O B C thirty five plus ला रहे हैं तो आपको अपनी जो C B T tier two की तैयारी कंटिन्यू रखनी चाहिए, क्योंकि तैयारी कभी आपकी वेस्ट नहीं जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों ये था अपना एनालिसिस, आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.